हेलो दोस्तों स्वागत करते हैं आपका हमारी यूटूब चैनल जांगडी फैमली में सो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं खीर का रेसिपी सो देखिए अच्छा लगे तो लाइक से कमेंट किजिएगा आपके बना श्टार्ट करते हैं अब भी हमने दूद अबार लिया है देखिए दूद गरम हो गया है अब हम इसमें चावल दा देगे यह चावल खीर का इस पेस्टल खीर का ही चावल आता है यह देखिए छोटा-छोटा है इससे बहुत अच्छा खीर बनता है अब लेगे यह मैंने धो के रखा था दूला हुआ चावल आता है यह थोड़ा देर इसे थोड़ी तेर हिलाएंगे जब तक उबाल नहीं आएगा क्योंकि इलाएंगे नहीं तो फिर इसमें बुठलियां बन जाती है तो इसको रुक रुक के थोड़ा हिलाएंगे जासे उबलने लग जाएगा तब छोड़ देंगे फिर अपने बन जाएगा कि यह दर मैंने नारियल का बूर्रा लिया है थोड़ा और तीन ही लाएची है और थोड़ा बादाम कट किया है यह डालेंगे इसमें चीने डालेंगे बस यह डालके बनाएंगे जादा कुछ नहीं डालेंगे इसी से देखके बहुत अच्छा बन जाएगा हम लोगों को तो बहुत अच्छा लगता है और सिंपल तरीका ज्यादा जमेला भी नहीं है वह ज्यादा सामान कुछ जो घर में है उसी से बना रही हूं कि चावल एक दम छोटा छोटा चावल है तो देखे दोस्तों खीर हमारा उगलने लग गया है तो अब इसमें हम यह सब डाल देंगे नारियल का बूरा है तीन एलाइची है थोड़ा बादाम कटा हुआ है तो टाल देंगे इसमें नारियल का बूरा मैं डालती हूं कि मुझे नारियल अच्छा लगता है और इसे बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है यह एक लिटर दूद में बना रही हूं है एक लिटर दूद में मैंने यह चावल देखा आपने दो मुठी इतना चावल लिया था मैंने बस इतना ही चावल डाला था और इतने इसे चावल से यह देखेगा कितना गाडा बन जाएगा यह चीने डाल रही है चीने आप अपने हिसाब से डाल लेजिएगा क्योंकि कोई मेथा ज़्यादा खाता है कोई कम खाता है तो यह देखेगे मेरे पास यह मनें दो भरके डाला है और थोड़ा सा उटाल रहेगा अपने आप बन कर एकदम गाडा हो जाएगा आप सब को दिखाएंगे कि ऐते हैं शो दोस्तों दखिंखे खीर बन गया देखिए गड़ा हो गया इतने से चावल JEFF को तैंसनी को कैन लिए यह यह क्ाषी है देखिए बन गया है यह वर दोर्ड बढ़एखिए दहां ऺड़ा देखिया उसमें देखिया किुटना गड़ा होगाँ अच्छा लग रहा है तो बाइगाइज वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सेर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बाइगाइज